Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं geography का Class-10 का चैप्टर नंबर 13 जो है आपका ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम। और इसमें कुछ डेटा मिसप्रिंटेड थे, इसलिए मैंने इस मटेरियल को दूसरी जगह से कलेक्ट किया है। आपके डेटाज को जो नए डेटा है आपके पास वो मैंने इस वीडियो के अंदर लिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमेशा की तरह बिना देरी के। क्वेश्चन नंबर 1 है आपके साथ, पाइपलाइन का प्रकार किस प्रकार के परिवहन के अंतर्गत आता है? पाइपलाइन जो होती हैं वो किस प्रकार का परिवहन है? वो जल परिवहन है, स्थल परिवहन है, किस प्रकार का है? वायु परिवहन है। तो ये आपका स्थल परिवहन के अंतर्गत आता है। पाइपलाइन जो होती हैं वो जो परिवहन के लिए जो यूज की जाती हैं वो स्थल परिवहन के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राजस्थान रोड विजन 2025 से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इसका ध्यान रखिएगा। राजस्थान रोड विजन 2025 के अनुसार कितने वर्षों में सभी गांवों को सड़कों से जोड़ने का उद्देश्य रखा गया है? 2025 का जो रोड विजन है उसके तहत कितने मतलब सभी गांवों को सड़कों से जोड़ने का उद्देश्य जो रखा गया है वो कितने वर्षों के लिए रखा गया है? तो वो आपका 15 वर्ष के अंदर ये कार्य होने के लिए विजन रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राजस्थान रोड विजन 2025 के अनुसार कितने वर्षों में फ्लाईओवर व चार लेन के राजमार्ग बनाने का उद्देश्य रखा गया है? राजस्थान रोड विजन 2025 के अनुसार कितने वर्षों में फ्लाईओवर व चार लेन के राजमार्ग बनाने का उद्देश्य रखा गया है? राजमार्ग आप स्टेट हाईवे मतलब है ना, तो कितने टाइम में रखा गया है? ये आपका मात्र 10 वर्ष में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई कितनी है? भारत में जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं हमारे वो कितने लंबे हैं, उनकी टोटल लंबाई अगर नापी जाए तो कितनी है? तो ये आपकी बारह एक लाख उनतीस हजार सात सौ नौ किलोमीटर लंबाई है इनकी लगभग। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सड़कों की कुल लंबाई कितनी है? भारत में चाहे राष्ट्रीय राजमार्ग हो चाहे कोई डिस्ट्रिक्ट हाईवे हो, तो ये सब टोटल जो है वो कितनी लंबाई है इनकी? तो ये आपका छप्पन पॉइंट जीरो तीन लाख किलोमीटर है, fifty six lakh, fifty six point zero three lakh kilometre लंबाई इनकी लगभग आंकी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? राजस्थान की अगर केवल बात की जाए तो उसमें राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो वो आपकी एक लाख सात, सॉरी, दस हजार सात सौ पच्चीस पॉइंट सिक्स थ्री किलोमीटर इसके अंतर्गत लंबाई बताई गई है। दस हजार सात सौ पच्चीस पॉइंट तिरसठ किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई है हमारे राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें।
राष्ट्रीय राजमार्ग किसके नियंत्रण में होते हैं? राष्ट्रीय राजमार्ग जो हमारे देश में बने हुए हैं वो किसके नियंत्रण क्षेत्र में है? तो ये आपके भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण यानी national highway authority of India NHAI जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं, इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है, तो इसको भी आपको उल्टा भी ध्यान रखना है। एनएचएआई की फुल फॉर्म क्या है? भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण या national highway authority of India. तो राष्ट्रीय राजमार्ग एनएचएआई के अंडर में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण किसके द्वारा किया जाता है? देखिए, नियंत्रण अलग चीज है और निर्माण अलग चीज है। निर्माण किसके द्वारा किया जा, किया जाता है? तो इसका निर्माण होता है केंद्रीय लोक निर्माण विभाग सीपीडब्ल्यूडी के द्वारा। सीपीडब्ल्यूडी के द्वारा इसमें निर्माण किया जाता है राष्ट्रीय राजमार्गों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई कुल सड़कों का कितना प्रतिशत है? जब टोटल राष्ट्रीय राजमार्गों के बारे में बात की जाती है तो जब और जो सड़कें हैं उनसे कितना प्रतिशत है जो राष्ट्रीय राजमार्ग हैं? तो ये आपका मात्र दो प्रतिशत सड़कें ही हैं जो राष्ट्रीय राजमार्ग के तौर पे प्रदर्शित की जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा कितना यातायात भाग वहन किया जाता है? मतलब जो टोटल यातायात हमारे देश में होता है तो वो आपको पता है परिवहन के बहुत अन्य साधन भी हैं, तो जो आपका राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा कितना यातायात भाग वहन किया जाता है? ये आपका संपूर्ण यातायात का 40 प्रतिशत, जो कि काफी ज्यादा होता है, तो संपूर्ण यातायात का 40 प्रतिशत भाग इससे यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य सड़क नीति भारत में किस राज्य में सर्वप्रथम बनाई गई और कब? राज्य सड़क नीति भारत में किस राज्य में सर्वप्रथम बनाई गई और कब? तो ये हमारे राजस्थान के अंदर बनी थी उन्नीस सौ चौरानवे में, 1994 में राजस्थान के अंदर सबसे पहले राज्य सड़क नीति बनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राजस्थान सड़क विकास अधिनियम किस वर्ष आया? राजस्थान सड़क विकास अधिनियम किस वर्ष लाया गया? तो यह आपका 28 अप्रैल 2002 के अंदर लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में राज्य सड़क विकास नीति कब आई? राजस्थान में राज्य सड़क विकास नीति कब आई थी? तो यह आपकी 2013 में आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, रेड कॉर का विस्तारित रूप है। रेड कॉर की फुल फॉर्म क्या है? रेड कॉर क्या है? Road infrastructure development corporation of Rajasthan limited. ठीक है, तो ये आपका काफी इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्णिम चतुर्भुज के तहत कौन से महानगरों को राजमार्ग से जोड़ा गया है? स्वर्णिम चतुर्भुज जो हैं वो आपके कौन से जगह से स्टार्ट होके कहाँ तक है? स्वर्णिम चतुर्भुज आपको पता है चार रास्ते हैं, जिसमें दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता जो महानगर हैं उनको आपस में जोड़ा गया है और ये स्वर्णिम चतुर्भुज का निर्माण करते हैं। स्वर्णिम चतुर्भुज सड़क योजना है, आपको पता है राजमार्ग योजना है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, स्वर्णिम चतुर्भुज के तहत कितनी लेन वाली सड़कों का निर्माण करने का संकल्प किया गया था? ठीक है, स्वर्णिम चतुर्भुज का जो निर्माण किया गया था तो उसमें कितने लेन वाली सड़कों का निर्माण करना था? दूसरी बात यह है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कई बार क्वेश्चन आ चुका है, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। सिक्स लेन हाईवे यानी छह लेन वाली सड़कों का इसमें निर्माण करने का उद्देश्य रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्णिम चतुर्भुज के तहत निर्मित सड़कें कितने राज्यों से निकलती हैं? स्वर्णिम चतुर्भुज के तहत जो सड़कें निर्मित की गई हैं वो कितने राज्यों से निकलती हैं? तो ये आपके तेरह राज्य हैं, जिसमें दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार और उत्तर प्रदेश हैं। इन तेरह राज्यों को स्वर्णिम चतुर्भुज योजना है, एक जो गलियारा योजना है, इन सभी को आपको याद रखना है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जब आपसे बात की जाए सबसे बड़ा नेशनल हाईवे कौन सा है, सबसे छोटा नेशनल हाईवे कौन सा है, तो ये हमारी सड़क योजना के कुछ वो मुख्य क्वेश्चंस हैं जो बार-बार रिपीट होते रहते हैं। ये किस स्टेट से निकलते हैं, कहाँ से स्टार्ट होते हैं, कहाँ तक हैं, तो ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट रखती है। तो आप इन राज्यों को निश्चित रूप से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, उत्तर दक्षिण गलियारा यानी उत्तर भारत से दक्षिण भारत तक के लिए जो सड़क बनाई गई उसको उत्तर दक्षिण गलियारे के तौर पे जाना जाता है। उत्तर दक्षिण गलियारे के तहत सड़क निर्माण कहाँ से कहाँ तक निर्मित किया गया है? उत्तर दक्षिण गलियारे के तहत सड़क निर्माण कहाँ से कहाँ तक निर्मित किया गया है? तो ये श्रीनगर से कन्याकुमारी तक है। आपको पता है श्रीनगर उत्तर में, उत्तर भारत में है और कन्याकुमारी दक्षिण भारत में है। तो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक जो रोड बनाया गया है वो उत्तर दक्षिण गलियारे के तहत है और ये एन एच फोर्टी फोर कहलाता है और ये तीन हजार सात सौ सत्रह पॉइंट चौंसठ किलोमीटर लंबा है। तीन हजार सात सौ सत्रह पॉइंट चौंसठ किलोमीटर लंबा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर दक्षिण गलियारा जो है वो उसके तहत जो निर्मित सड़क है वो कितने राज्यों से निकलती है? कौन कौन से राज्य इसमें है? इसमें भी तेरह राज्य हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु। तो ये आपको याद होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, पूर्व पश्चिम यानी पूर्वी भारत से पश्चिमी भारत की तरफ एक सड़क का निर्माण किया गया है जिसको पूर्व पश्चिम गलियारे के तहत जाना जाता है। ये कहाँ से कहाँ तक बनाई गई है, ये काफी इंपॉर्टेंट है और ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुके हैं। तो पोरबंदर गुजरात से लेकर ये सिलचर जो असम के अंदर है वहां तक इसको बनाया गया है। इसको एन एच सेवन के नाम से जाना जाता है। चार हजार एक सौ बारह पॉइंट बासठ किलोमीटर लंबाई है इसकी, चार हजार एक सौ बारह पॉइंट बासठ किलोमीटर लंबाई इसकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व पश्चिम गलियारे के तहत निर्मित सड़क कौन कौन से राज्यों को जोड़ती है? कौन कौन से राज्यों को जोड़ती है या किस किस से निकलती है ये? तो ये असम से तो स्टार्ट होती है और गुजरात तक जाती है, तो ये आपके स्टेट पक्के हैं। उसके अलावा पश्चिम बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान भी वो स्टेट हैं जिनके अंदर से ये निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आदेशात्मक या निषेधात्मक निषेधात्मक सड़क चिन्ह सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? देखिए आदेशात्मक जिनमें आदेशात्मक या निषेधात्मक क्या होते हैं, जिनके अंदर अगर आप उनकी पालना ना की जाए तो दुर्घटना का एक बहुत बड़ा कारण बन सकता है, और अगर ऐसा नहीं मान कोई उस व्यक्ति को उसको फॉलो नहीं करता है उन रूल्स को, तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है या सजा का प्रावधान है। तो जब आदेशात्मक या निषेधात्मक सड़क चिन्ह जो होते हैं वो किस आकार के सामान्यतः होते हैं? तो सामान्यतः ये गोलाकार आकृति के होते हैं, और जैसा कि लिखा है उल्लंघन से दुर्घटना संभव होती है, इस वजह से सजा का प्रावधान इसके अंतर्गत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सचेतक सड़क चिन्ह सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? सचेतक सड़क चिन्ह सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं? तो सचेतक जो चिन्ह होते हैं वो आपके त्रिकोणाकार होते हैं, सामान्य तौर पर लाल किनारे इससे बनाए जाते हैं, खतरों की इसमें जानकारी दी जाती है, लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है कि अगर कोई व्यक्ति इसका ध्यान न रखे तो उसको सजा का प्रावधान इसके अंतर्गत नहीं आता है। ये केवल सचेत करने के लिए बनाए गए चिन्ह है। इसी तरह हमारे जो सड़क चिन्ह है वो सूचनात्मक, सचेतक और निषेधात्मक या आपका निर्देशनात्मक, सॉरी आदेशात्मक, सचेतक और आपका आदेशात्मक को निषेधात्मक भी कहते हैं, सचेतक दूसरे होते हैं और तीसरे होते हैं सूचनात्मक। जो सूचना देते हैं वो सूचनात्मक, सचेतक जो किसी खतरे के प्रति बताते हैं वो आपके सचेतक होते हैं, और जो खतरे जहाँ खतरा निश्चित होता है या फिर बहुत ज़्यादा परेशानी जहाँ होती है तो वहाँ आदेशात्मक चिन्ह का उपयोग किया जाता है, ताकि वहाँ पर रूल अगर फॉलो नहीं किए जाए तो आपको सजा का प्रावधान इसके अंतर्गत होता है। तो ये तीन प्रकार के हैं। इसकी आ, मैं आपको इसको डिटेल में डाल देता हूँ क्योंकि ये डायग्राम डालकर भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इन डायग्राम्स को आप देख लीजिए जो मुख्य जो चिन्ह हैं उनके। और साथ ही मैंने चूँकि जो आपका हाईवेज हैं उनसे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो REET के अंदर देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपके शब्द हुआ है आदेशात्मक चिन्ह है, जिनकी अगर अवज्ञा की जाए या इनका पालन ना किया जाए तो इसकी वजह से सजा का प्रावधान दिया जाता है। दूसरा आपके सचेतक चिन्ह है, सचेतक सड़क चिन्ह आगे जैसे कि दाहिनी ओर मुड़ना, बाईं ओर मोड़, तो अगर जैसे ये वो सचेतक चिन्ह है जिनका पालन करने से दुर्घटनाओं से बचा जा सकता है। ये केवल सचेत करने के लिए दिए जाते हैं। ये सामान्य तौर पे आप देख रहे हैं ये त्रिकोणाकार है और ये रेड कलर से इनका किनारे बनाए गए हैं, जबकि ये जो आदेशात्मक चिन्ह थे ये आपके गोल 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 आकृति के हैं।
है ना। सूचनात्मक चिन्ह ये केवल सूचना देने के लिए बनाए जाते हैं, जैसे कि आगे हॉस्पिटल है या आगे टेलीफोन बूथ है या फिर आगे आपकी पार्किंग है या आगे टैक्सी है, तो इस टाइप की चीज़ों के लिए यहाँ पर सूचना देने के लिए केवल बनाए जाते हैं। तो क्वेश्चन जो सबसे ज़्यादा आते हैं आपके आदेशात्मक चिन्ह और सचेतात्मक चिन्हों के द्वारा ज़्यादातर तौर पे आते हैं, तो इनका आप ध्यान रखिएगा, ये आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। दूसरे बार हम बात करें तो एनएच हाईवे की इवेंट टेबल मैंने प्रोवाइड करा दी है, इसमें जो हाईलाइटेड है जैसे सेकंड और थर्ड नंबर है, ये सबसे लंबा और सबसे छोटा राजस्थान में जो कौन सा है, इसी तरीके से 27 सबसे बड़ा है इस वक्त। और ये जो हाईवेज के नाम है ये नए जो नाम चेंज किए हैं गवर्नमेंट ने उसके हिसाब से इसमें डिटेल्स डाली गई हैं, तो इस टेबल को आप अपने हिसाब से एक बार देख लीजिएगा। तो ये आपका हाईवेज का जो क्वेश्चनिंग जो निकल सकती हैं वो इन्हीं के बाहर नहीं जाएंगे, आप निश्चित रूप से रहिए। और इसके आगे जो आपका जल परिवहन तंत्र है और वायु परिवहन तंत्र है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम इसको यहीं पर समाप्त करते हैं। हाईवे का जो ये PDF है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दिया है, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और आप इसको देख सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।